गाइस, आज के इस वीडियो में मैं लेकर आया हूँ आपके अपने रिसर्च वर्क के लिए। अगर आप कई तरह की चीज़ें करना चाहते हैं तो coggle आपके पास है, जहाँ पे आप mind mapping कर सकते हैं। अगर आपने ये सब पहले सुना होगा तो काफ़ी अच्छा है, नहीं सुना है तो मैं आपको बताता हूँ। जब हम किसी चीज़ को लिखते हैं या कोई चीज़ करते हैं तो हमारे दिमाग में सबसे पहले ये कोई टर्म आता है और उसी टर्म के इर्द गिर्द मान लीजिए हम एक रिसर्च पेपर ही लिख रहे हैं, ठीक है, हम एक रिसर्च पेपर लिख रहे हैं आपको वाटर कंजर्वेशन पे, ठीक है, हमारा टॉपिक है वाटर कंजर्वेशन। तो इस पर mind mapping कैसे आप करेंगे जिससे कि आपका काम बहुत ही ईजिली हो जाएगा, तो ये साइट आपको उसके लिए काम करता है। आपने mind mapping में आपने वाटर कंजर्वेशन को आपने सेंटर में रखा है, उसके बाद आपको इस पर अगर आप लैपटॉप पे नहीं है तो आपको क्लिक किए रहना है, यहाँ पे आपको ऑप्शन आएगा, यहाँ प्लस पे क्लिक करना है। अब वाटर कंजर्वेशन पे आपको क्या चीज़ें और करनी है, वाटर कंजर्वेशन के लिए आप जैसे क्या करेंगे, सबसे पहले हो सकता है कि आप डैम का निर्माण करें, हो सकता है ना, आप कंस्ट्रक्शन कर सकते हैं, डैम का कंस्ट्रक्शन कर सकते हैं, एक डैम कंस्ट्रक्शन हो सकता है। दूसरा हो सकता है आपके दिमाग में आए कि हम अवेयरनेस फैलाएंगे। तो इस तरह से जितने भी आइडियाज़ जो आते हैं उस आइडियाज़ को जब हम यहाँ पे इसके ज़रिए बनाना स्टार्ट करेंगे तो उससे आपको एक रफ़ आइडिया ये मिलेगा कि आपको किस दिशा में जाना है और आपको अपने रिसर्च पेपर में, रिसर्च वर्क में या फिर जो भी आप राइटिंग कर रहे हैं उसमें आपको क्या लिखना है, ठीक है। दूसरा हो सकता है आपके मन में आएगा कि नहीं हमें अवेयरनेस भी करना है, ओके। तीसरा आपके मन में आ रहा होगा कि क्या सरकार की क्या क्या नीतियाँ हैं वो भी हमको पता चले, है ना, हो सकता है आपके मन में ये भी आए। तो आप उसमें आपको फिर आप क्या करेंगे, कैसे करेंगे, तो आप चलिए आइए मैं आपको बताता हूँ कि अब उसके लिए फिर आप एक नया लिखेंगे कि क्या हो सकता है। मान लीजिए इसी में आ रहा होगा कि डैम कंजर्वेशन के लिए है, अब इसमें सरकार की क्या क्या नीति है, तो आप यहाँ इसमें प्लस करेंगे तो आपको पता चलेगा कि सरकार की जो नीतियाँ हैं वो आप यहाँ पे ऐड कर, तो इस तरह से आप प्लस माइनस करके आप कह सकते हैं कि गवर्नमेंट स्कीम्स क्या क्या है नहीं है, आप उस पर भी देख सकते हैं। तो जो भी एक रफ आइडियाज़ आपके मन में आता है उसको आप यहाँ mind mapping के ज़रिए उसको एक कह सकते हैं एक रूपरेखा, एक ब्लूप्रिंट दे सकते हैं जिसके माध्यम से आप अपने रिसर्च वर्क को ईजिली कर सकते हैं। अब मान लीजिए इतने तो एक मेन टॉपिक है, मेन टॉपिक के लिए आपको इतने सब टॉपिक्स आए हैं तो आपको एक आइडिया मिल जाएगा कि हाँ ये काम मुझे अब करना है, ठीक है। तो यही होता है mind mapping. इसके लिए आपको फ्री में सर्विस दे रहा है coggle. coggle पे जाकर सिंपली आप आईडी बना सकते हैं, आईडी बना के यहाँ पे आप इस तरह से mind mapping तैयार कर सकते हैं और भी काफ़ी बेहतर तरीके से यहाँ पे आप mind mapping ईजी वे में तैयार कर सकते हैं। उसको आप प्रिंट भी ले सकते हैं, उसको आप प्रेजेंट भी कर सकते हैं, ठीक है। तो आपको और भी इस तरह के वीडियोस दोस्तों मिलते रहेंगे रिसर्च वर्क को लेकर, तो सब्सक्राइब किए बगैर बिल्कुल ना जाए। कर लिए हैं तो thank you so much. Video को एक लाइक तो बनता है। Take care, have a nice day.